गॉंडा से सामने आई है पती की कुरूरता, हैवान पती ने गर्म बतादे की कर्चु से पत्नी को जलाया और रिष्टेदारों से करवाई पत्नी की बेज़दी गायल पिडिता ने भाग कर अपनी जान बचाई, वहीं पिडिता का जला स्पताल में इलाज चल रहा है, पुलिसे रासत में आरूपी पती और रिष्टेदार गौंडा से सामने आई पती के क्रोरता, किस तरह से एक पती हैवान बन सकता है, उसकी तस्वीर देखने को मिली है, बतादे कि हैवानियत कि सारी हथे पार कर दी रिष्टेदारों से भी अपनी पत्नी की बेज़दी कराई, किसी तरह से पत्नी ने यहां से भाग कर अपनी जान बचाई है, पुलिस ने भी पौरी तोर पर यहां कारेवाई की, पुलिस ने आरोपियों को गरप्तार कर लिया है, पिडिता का जिला अस्पताल में लाच चल रहा है, पुलिस ने हिरासत मिली आया आरोपी पती और रिष्टेदार को, गौंडा से सामने आई पती की कर नूरता और हैवानियत की सारी हदे पार कदी एक पती ने हैवान पती ने गर्म कर्चों से पत्नी को जलाया, रिष्टेदारों से करवाई पत्नी की बेज़ती, खवर पर जादा जानकारी के लिए मेरे सयोगी राजकुमार चुड़ गया है, राजकुमार क्या था पूरा बाबला? जिसको लेकर के जबकि उतने जो पिरित के तरफ से कई बार ठाने पर अप्लिकेशन भी दिया गया था, इस बाद को लेकर कि मुझे परतालित किया जा रहा है, मुझे बहेस की बिमान की जा रही है, तो ऐसे में आज जब उसका पती है, वाईक से लेकर के यहां बूरा शहर आया है कि उसकी साधी खरगु पृत्वाना चेतर में हुई थी, यहां लेकर आया है और इसके बाद जो अपना रिस्तेदार बताया जा रहा है, अभी इस बात की पुछ्टी पुलिस नहीं की है, क्योंकि महिला यही बता रही है कि शायद इनके रिस्तेदार है, तो उनके रेप की बात नहीं की है, लेकिन जो जो शिकायती पत्र जो पुलिस को दिया गया है, उसमें बाकाइदा उसमें बात की पुछ्टी की है, कि उसके साथ ना सिर्फ बेज़ती की गई है, बलकि उसके साथ रेप भी किया गया है, हला कि पुलिस ने इस बात को फिलाल इसमें ती और उसके रिस्त हड वो महिला सिपाह ही तो जो डाक्टरों पेंने बात हुई है पर यह काईना है कि जो महिला की एस्थिती है वो कोई बहुत कंभीर नहीं है फिलाल पुलिस उसका मेडिकल करा रही है और इसके बाद मेडिकल के बाद जब मेडिकल रिपोट आ जाएगी तो बेडिक कारवाई इस तब पुलिस करेगी जे राशकुमार सिंग खबर पर जानक कारी दिने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया